नमस्कार अदाप सस्रिकाल दोस्तों बिग बॉज सीजन 17 के खर के अंदर सुबह सुबह आखिरकार क्यूं हुआ नील भट को अपनी शाधी करने पर सबसे बड़ा पच्छतावा नील भट को आ लेकर यहाँ पर सबसे बड़ी खबर जो है बिग बॉज सीजन 17 के लाइफ फी अपनी शाधी को लेकर ऐसा क्यूं लगा और एश्वरिया शर्मा पर किस तरह से गाजगिरी है किस तरह से बुरी खबर निकल कर सामने आ रही है ये बात पूरी तरह से पूरे विस्तार से जो है आज हम आपके सामने बताने वाले हैं लेकिन इससे पहले अगर अभी तक को आप जरूर दबा ले नील को आखिरकार क्यों पच्छता हुआ हुआ यह सबसे बड़ा सवाल है तो आपको बताना चाहते हैं बिग बॉस का एंथम अलाराम जब बच्छता है तब नील भट जो है सबसे पहले जो है वो उठ जाते हैं और नील भट की पस्नालेटी भी वैस काफी डिसिप्लीन वाली और काफी रूल्स एंड रेगुलेशन को लेकर जो है अपने जिंदगे में आगे बढ़ते हैं लेकिन ये बुरी बात ये बुरी खबर ये है कि नील भट की जो वाइफ हैं कम्प्लीटली उनकी अपोजिट है नील भट अगर कुछ करते हैं तो उ उनको पीना रहता वो पी लेते हैं और एश्वरिया शर्मा के पास वो जाते हैं एश्वरिया शर्मा के पास जाकर उन्हें मनाने की वो कोशिश करते हैं अब एश्वरिया शर्मा जो है काफी नराज जो है वो चल रही होती है एश्वरिया शर्मा की नराजगी की जो सबसे बड़ी वज़ा है वो वज़ा है जो बिग बॉस के घर के अंदर जो रूम का जोताब आदला हुआ कंटेस्टन का जोताब आदला हुआ है पहले दिल मकान में थे एशो और आमो में थे यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं एश्वरिया नील अब वो दम मकान में जो है वो ट्रांसफर हो चुके हैं जिसके बाद आपको बताना ये भी चाहते हैं कि एश्वरिया शर्मा काफी नराज है नराज इतनी है कि एश्वरिया शर्मा को समझाने की लगातार जो है वो कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर कोई और नहीं बलकि नील भट की यह एक गेम का प्रोसेस है यह सब चीजे जो होता ही रहेगा लेकिन यहाँ पर यह सब चीजे होने की वज़े से इनका जो रियाक्शन जो आश्वरिया पर फुटा है वो रियाक्शन जो आश्वरिया का रियाक्शन जो निकला है वो नील बट पर निकला है और नील बट जब सुबह सुबह जाते हैं आश्वरिया के पास तो उन्हें हट हटा देती हैं ना सिर्फ हटा देती हैं बलकि यहां पर पूरी तरह से गंधी तरीके से जो है वो ट्रीट करने लगती है इतनी गंधी तरीके से ट्रीट करने लगती है जिसकी वज़े से यहां पर पूरी तरह से यहां पर एश्वरिया शर्मा की वज़े से नील बट को यह ए नहीं सकती ये बात जो है उनको लगा है जो मतलब ये बात दिल में लगी है पच्छतावा हुआ है और एश्वरिया शर्मा से ये ये भी नील भट भी जो है दूरी बनाने के बारे में जो है वो सोच रहे होते हैं तो ये चीजे जो है वो निकल कर सामने आ रही है बिग बॉस ये शर्मा को लेकर नील भट ने जो सोचा है वो क्या सही है ये गलत कमेंट के थूरू आप हमें ये बात जरूर बताएं और साती साथ अगर अभी तक आपने हमारी यूटूब चानल क्विक टीवी न्यूस को आपने सबस्क्राइब नहीं किया है दोस्तों तो सबसे पहले सबस्क्राइब करना न भूलिए बलकुल भी आजके खास रिपोर्ट में बस इतना ही दोस्तों आजके खास रिपोर्ट में बस इतना ही तब तक लेबने है रहे हम यूटूब चानल के साथ तीवी न्यूस की रिपोर्ट